ये इस घर की न्यू मेंबर हरामी बहू है हमारी बहू पर तब तक उन्हें नहीं पता होता है कि कृती एक AI रोबोट है और हमारे इंडियन कल्चर में जिस तरह शादियां होती है उसी तरह इन दोनों की भी शादी हो जाती है फिर शाहिद अपनी रोबोट वाइफ को अपने पूरे फैमली से मिलाता है और ट्रेलर में उनके परिवार के बीच बाचित करने के दोरान कई कॉमेडी सीन को भी दिखाया गया है फिर सभी फिल्मों की तेरा अचानक कहानी में ट्विश्ट आती है अगले ही दिन कृती बिहोस हो जाती है अपनी वाइफ को बिहोस देकर शाहिद घबरा जाता है लेकिन मैं तो यह सोच रहाँ की रात गुजरने के बाद शाहिद को बिहोस हो जाना चाहिए था मतलब शाहिद का इंजन लोहे को भी तोड़ सकते तो आगे बढ़ते हैं कृती के बिहोस होने पर डिमपल का पारिया की इंट्री होती है जो यह वी इस फिल्म में सैंटिस्ट का रोल प्ले कर रही है चेक करने के दुरान डिमपल ही शाहिद को बताती है कि कृती एक AI रोबोट है जो उनकी बैटरी खत्म हो गई है और उन्हें चार्ज करने की जुरूरत है फिर क्याँ शाहिद उन्हें चार्ज करते हैं और फिर डिस्चार्ज करते हैं पर यह रोबोट वाली बात उनके family को नहीं पता होती है और trailer के लास्ट سीन में fighting scene को भी दिखाया गया है जो यह लड़ाई शाहिद क्यों लड़ते हैं या हमें पूरी फिल्म देखने के बाद ही पता चलेगी पूरे ट्रेलर में पंच लाइन और कॉमेडी की टैमिंग बहुत ही जवर्दस तरीके से दिखाई गई है जो अमीत जोसी और आराधना शाधवारा निर्देशितिया फिल्म 9 फरवरी को रिलीज होने वाली है इस फिल्म में डिंपल का पारिया के साथ धरमेंदर भी दोनों एक साथ नजर आने वाले हैं जो फिल्म की पूरी कहानी एक इनसान और रोबोट के बीच लॉव एंगल की केमेस्ट्री को दिखाया जाएगा तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में मेरी वीडियो अच्छे लिए लिए टिपली चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें